जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हर छठ व्रत में क्या खाना चाहिए और किन चीज़ों को खाने से परहेज करना चाहिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं और Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को प्रेस कर लीजिए। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। आपको बता दें कि भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को हल षष्ठी का व्रत रखा जाता है, जो कि आज है। इस दिन बलराम जी का जन्म हुआ था, इसलिए इस दिन बलराम जयंती का पर्व भी मनाया जाता है। इस दिन पुत्रवती स्त्रियां अपने पुत्र की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं। हलछठ का व्रत बहुत ही नियम के साथ रखा जाता है। यदि आप भी हल षष्ठी यानी हरछठ का व्रत आज रख रही हैं तो यह जानना बेहद जरूरी है कि इस दिन क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इस दिन कुछ चीजें खाने से आपका व्रत खंडित हो सकता है। तो चलिए जानते हैं आज के दिन आपको क्या खाना है और किन चीजों को खाने से परहेज करना चाहिए। दोस्तों, आपको बता दें कि इस दिन खेत में उगे हुए या हल से जुते हुए अन्न, सब्जी व फल का सेवन नहीं किया जाता। इस व्रत का पालन करने वाली महिलाएं इस दिन हल से जुती और बोई हुई सामग्री अर्थात अनाज, फल, सब्जी नहीं खा सकती और ना ही गाय के दूध, दही व घी का इस्तेमाल कर सकती है। व्रत रखने वाली महिलाओं को केवल वृक्ष पर लगे हुए खाद्य पदार्थ खाने की अनुमति होती है। इस व्रत में वही चीजें खाई जाती है जो तालाब में पैदा होती है, जैसे तिन्नी का चावल, करमुआ का साग, नारी का साग, पसई के चावल आदि। इस व्रत में गाय के किसी भी उत्पाद जैसे दूध, दही, घी या गोबर आदि का भी इस्तेमाल नहीं किया जाता। हल षष्ठी के व्रत में केवल भैंस का दूध, दही और घी का इस्तेमाल किया जाता है। महिलाएं इस दिन तालाब में उगे हुए पसही या तिन्नी का चावल या महुआ का लाटा बनाकर खाती है। इस व्रत का समापन महिलाएं भैंस के दूध से बने दही और महुआ को पलास के पत्ते पर रखकर खाती है। वहीं हलछठ के दिन निर्जला व्रत रखने के बाद शाम को पूजा करने के बाद पसही के चावल और महुआ का लाटा बनाकर खाकर इस व्रत को खोला जाता है। कुछ महिलाएं इस दिन पसही के चावल यानी लाल चावल, महुआ, भैंस का दूध व दही आदि चीजें खाकर इस व्रत का पालन करती है। फिर नारी का साग या करमुआ का साग भी सेंधा नमक से बनाकर खाया जाता है। कुछ महिलाएं महुआ के चाय बनाकर भी इस दिन पीती है। आपको बता दें कि हल षष्ठी व्रत वाले दिन टूथपेस्ट का इस्तेमाल नहीं करना है, ना ही ब्रश का इस्तेमाल करना है। हलछठ के व्रत में महिलाएं महुआ के दातुन से ही दांत साफ करती है और शाम के समय पूजा के लिए मालिन हरछठ बनाकर लाती है। इसके बाद रबड़ी, कूस और पलास की एक डालियां एक साथ बांधी जाती है और उसकी पूजा की जाती है। इसके बाद दीवार पर हरछठ मैया का चित्र बनाया जाता है और बाजार से हरछठ का कैलेंडर लाकर भी आप पूजा कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.